हेलो स्टूडेंट्स, मैं Sweety Salecha आज आपको फ्लूइड मैकेनिक्स का एक और टॉपिक प्रेशर मेजरमेंट एक्सप्लेन करूंगी। ये आपके Unit 2 का 2.3 टॉपिक आता है। नाउ आज हम क्या-क्या पढ़ेंगे? Pressure at a point, that is hydrostatic law, classification of pressure measuring devices, simple manometer, piezometer, U-tube manometer and a simple numerical problem. Now pressure at the rest. At the rest ये हम बोलते हैं hydrostatic law. According to hydrostatic law यहाँ क्या कहता है कि जो भी हम प्रेशर लगाते हैं, the rate of the increase of pressure in vertically downward direction must be equal to specific weight of the fluid at that point. Means क्या हो गया, यहाँ पर जो फोर्स लगा है, इंटेंसिटी ऑफ प्रेशर है, वो किसके बराबर होनी चाहिए, specific weight of that fluid. अब इसको प्रूव करने के लिए हमने क्या कंसिडर किया है, एक ब्लॉक लिया है ए बी सी डी जो मैंने इस लिक्विड में डुबोया है, जिसके ऊपर मैंने प्रेशर लगाया है P multiplied by del A, and इसका, इसके ऊपर और कौन कौन सा फोर्स लग रहा है, दूसरा लग रहा है आपका weight of that block, and third force is here the reaction force which is always greater than the action force, जो कि है प्रेशर फोर्स के divide P plus del P over del Z and del Z जित-, जितनी इस ब्लॉक की हाइट है उसके बराबर। नाउ देख लेते हैं हम कौन कौन से फोर्स लग रहे हैं। तो फोर्स ऑन ए बी है यहाँ पर है, फोर्स ऑन ए बी है यहाँ पर, that is equal to, now force on A B is equal to P multiplied by del A, और वो परपेंडिकुलर डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है। Then pressure force on C D जो कि आपका रिएक्शन फोर्स है, वो क्या हो गया, P plus del P over del Z, del Z multiplied by del A. Now third मैंने जैसे आपको बताया था weight of the fluid element, weight का फॉर्मूला क्या होता है, एम जी। वेट का फॉर्मूला आपके पास क्या होता है, W is equal to mass multiplied by gravity, and जिसको मास को मैंने फर्दर क्या बोला था आपका एम इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, रो मल्टीप्लाइड बाय वॉल्यूम, और यहाँ पर वॉल्यूम क्या हो जाएगा, area multiplied by height. That's why यहाँ पर डेंसिटी आपकी क्या, क्या आ गई है, density multiplied by G multiplied by volume which is equal to आपकी हो गया है rho g del A over del Z. Now for the equilibrium of the fluid element हमारे पास क्या हो जाएगा, फ्लूइड एलिमेंट के इक्विलिब्रियम के लिए क्या हो जाएगा, आपके पास इक्वेशन आ जाती है P over total जो हम अपवर्ड और डाउनवर्ड फोर्सेस लग रहे हैं उनका हम क्या कर लेते हैं, सम कर लेते हैं। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, P del A minus P plus, ये माइनस क्यों हुआ क्योंकि ये इसकी अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, इसलिए यहाँ पर साइन हमने लिया है हम नेगेटिव साइन। Then इसकी सेम डायरेक्शन में एक और फोर्स लग रहा है which is the weight of the fluid element equals to zero on equilibrium condition. By solving ये दोनों कैंसिल हो गए, P del A P del A, और यहाँ पर आपके पास आ गया है this one is the equation. Now A Z is on both sides, so A Z भी आपके क्या हो गया है, कैंसिल आउट हो गया। तो हमारे पास इक्वेशन क्या आ गई है, del P over del Z is equal to rho multiplied by G which is equal to आपके क्या हो गया, weight density of the liquid, जो कि हमको प्रूव करना था। So it is said that the rate of increase of pressure in vertical direction equal to the weight density of the fluid at that point. So ये आपका क्या हो गया है, प्रूव हो गया है जो आपको प्रूव करना था। नाउ हमारे पास अब इसका हम इंटीग्रेशन कर देते हैं तो प्रेशर हमारे पास क्या आ जाता है, P is equal to rho G Z. Clear है। और यहाँ से हमारे पास जेड is equal to क्या आ जाता है, जेड, या फिर अगर इसको हम हाइट से डिनोट करते हैं तो और यहाँ पर क्या हो जाता है, इसको हम कर सकते हैं H is equal to P upon rho G. ठीक है, इसको हम बोलते हैं pressure head. This thing is known as pressure head of the liquid. तो ये जो फॉर्मूला आया है इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे प्रेशर हेड। ओके, सो ये थी आपकी hydrostatic law of the for the static fluid. Clear है। नाउ तो this one is your hydrostatic law. Now our next slide is the measurement of the pressure and what are the various pressure measuring devices. ये कौन-कौन सी होती है और क्या-क्या डिवाइसेस होती है, तो हम इसको चार्ट से समझ लेते हैं। फर्स्ट है प्रेशर, प्रेशर मेजरमेंट डिवाइसेस। तो इसको हम कैटेगराइज कर सकते हैं ब्रॉडली तीन तरह से। फर्स्ट है आपका barometer, first one is your barometer, second है आपके manometers and third one is the मैकेनिकल गेजेस जो डायल गेजेस होते हैं। तो बैरोमीटर अभी तक आपने पढ़ा था, ये किसके लिए काम आता है? एटमॉस्फेरिक मेजरमेंट के लिए, प्रेशर मेजर करने के काम आता है। तो हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं फ्लूइड प्रेशर के बारे में, तो हम यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे about manometers and the mechanical gauges. तो मैनो मैनोमीटर जो होता है वो आपका दो तरह का होता है broadly, simple manometer and the differential manometer. Simple manometer further classified into हो जाता है आपका piezometer, U tube manometer and the single column manometers. And differential manometer भी आपके U tube differential manometer and the inverted U tube differential manometer. Now अब हम देख लेते हैं कौन कौन से गेजेस हैं। तो फर्स्ट है आपका डायफ्राम प्रेशर गेज, सेकंड है आपका Bourdon tube pressure gauge, third है आपका dead weight pressure gauge and the bellows pressure gauge. ये सारे आपके कोर्स में हैं। तो हम नेक्स्ट अब हम लेते हैं what are the various simple manometers. तो आज हम पढ़ेंगे अबाउट सिंपल मैनोमीटर्स क्या होता है। तो a simple manometer consist of a glass tube. Simple meter manometer में क्या होता है, आपके एक ग्लास ट्यूब होती है जिसका वन एंड तो होता है connected to where pressure is to be measure. जहाँ से भी हमको प्रेशर मेजर करना है इसका एक एंड कहाँ पर कनेक्ट कर देंगे हम, where pressure to be measured and other end remains open to the atmosphere. Means क्या हो गया कि ये ग्लास ट्यूब हो गई है, सपोज टू बी ये आपकी ट्यूब हो गई है जिसका एक एंड तो आपको जहाँ पर भी सपोज टू बी किसी पाइपलाइन का प्रेशर मेजर करना है वहाँ से कनेक्ट कर लेंगे और दूसरा जो है ओपन टू द एटमॉस्फेयर रहता है। तो तो common types of simple manometers जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, piezometer, U tube manometer and the single column manometers. Now पढ़ते हैं what is the piezometer. तो पीजोमीटर क्या होता है, ये भी सिंपल मैनोमीटर जैसा कि मैंने बताया था, ये एक नली होती है जिसको हम बोल सकते हैं L tape, tape L shape की, एल शेप की ट्यूब होती है जिसका एक एंड तो कहाँ से कनेक्टेड है जहाँ भी आपको प्रेशर मेजर करना है और दूसरा एंड आपके ओपन टू द एटमॉस्फेयर है। तो the main thing is piezometer is design to measure static pressure. तो दिस इज द थिंग कि स्टेटिक प्रेशर मेजरमेंट के लिए कौन सी चीज़ काम आती है, तो वो है आपके piezometer. Now the setup of piezometer consist of a glass tube in inserted in the wall of the vessel, a wall of the vessel और पाइप और ग्राउंड, क्योंकि पीजोमीटर के द्वारा हम ग्राउंड वाटर प्रेशर भी मेजर करते हैं, मतलब कि इसलिए इसको हम कभी-कभी क्या करते हैं कि डायरेक्टली वन जहाँ से भी प्रेशर मेजर करना है तो इसको हम क्या करते हैं कि बोर कर देते हैं ज़मीन के अंदर। क्या कर सकते हैं कि बोर करने के बाद में इसमें जितना वाटर लेवल हाई राइज होता है तो हम समझते हैं कि ग्राउंड वाटर लेवल कितना है, हम पीजोमीटर के द्वारा भी निकाल सकते हैं। तो and extend vertical, vertically upward to such a height that liquid can freely rise without overflowing. क्योंकि इसलिए क्योंकि इसमें एक लिमिट है कि लिक्विड जो राइज होता है वो इस लेंथ तक ही राइज हो सकता है, उसके बाद राइज नहीं हो सकता है। इसका मतलब इसको हम स्मॉल प्रेशर मेजरमेंट के लिए काम लेते हैं। ठीक है, इसमें प्रेशर मेजर का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, P is equal to rho G H. H यहाँ पर क्या है, हाइट ऑफ द लिक्विड जो राइज हुई है above the centre of that block. Now इसकी कुछ एक लिमिटेशन तो मैंने आपको बता दी है, क्या हो गई है, first for the low pressure measurement. दूसरी लिमिटेशन इसकी क्या हो जाती है आपकी, सेकंड लिमिटेशन आपकी हो जाती है कि ये जो है गैस प्रेशर मेजर नहीं कर सकता है, can't measure gas pressure, clear है। और थर्ड इसकी लिमिटेशन क्या हो जाती है, थर्ड इसकी लिमिटेशन हो जाती है कि इसमें हम गेज प्रेशर मेजर करते हैं, वो केवल पॉजिटिव गेज प्रेशर ही मेजर कर सकते हैं। And the third limitation is can't use for the negative pressure measurement. इसमें हम प्रेशर अबाउ the gauge तो मेजर कर सकते हैं, पर प्रेशर बिलो द एटमॉस्फेयर हम इसमें मेजरमेंट नहीं कर सकते हैं। तो our next manometer is the U tube manometer. U tube manometer और पीजोमीटर में क्या डिफरेंस है कि इसमें हम दो लिक्विड यूज करते हैं। एक लिक्विड जिसकी डेंसिटी क्या है, स्टैंडर्ड लिक्विड से जो लिक्विड फ्लो हो रहा है उससे ज़्यादा है, और दूसरा जो लिक्विड फ्लो हो रहा है पाइपलाइन में वो। तो इसमें क्या होगा, हम ज़्यादा हाइट पर मेजरमेंट कर सकते हैं, यानी कि ज़्यादा हाई प्रेशर मेजरमेंट के लिए भी ये काम आता है कंपेयर टू पीजोमीटर। तो इसमें क्या होगा, U shape and one can, one end connected to the point at which pressure to be measured and other end is connected to the open to the atmosphere. इसमें हम pressure above the atmosphere and below that means की वैक्यूम प्रेशर भी मेजर कर सकते हैं। अब इसमें जो यूट्यूब है, इसमें जनरली क्या होता है कि ये जो सेकंड लिक्विड हम यूज़ करते हैं वो करते हैं मरकरी, और अगर मरकरी नहीं करते हैं तो कोई दूसरा लिक्विड में करते हैं जिसकी कि स्पेसिफिक ग्रेविटी ज़्यादा होती है स्टैंडर्ड लिक्विड से।
नाउ अब इसमें हम मेजरमेंट कैसे करते हैं प्रेशर का, तो इसमें हम क्या करते हैं कि प्रेशर बैलेंस करते हैं। सपोज टू बी मैंने ये कहीं पर कनेक्ट किया तो एक लिमिट पर जाकर ये जो राइज होना क्या हो जाएगा, रुक जाएगा। तो इस पॉइंट को हम क्या बोलेंगे, एट द इक्विलिब्रियम पॉइंट। तो हम क्या करते हैं कि इन दोनों का जो डिफरेंस होता है, इस डिफरेंस से हमको पता चलता है कि कितना प्रेशर राइज हुआ है। ठीक है, नाउ हमारे पास प्रेशर का फॉर्मूला क्या आ जाता है, P is equal to, P is equal to हमारे पास होता है rho G and H. Therefore हम यहाँ से करते हैं for the measuring gauge pressure, pressure in the left limb. Left limb means क्या हो गया, यहाँ पर देख लेते हैं हम लेफ्ट साइड में pressure in the left limb is equal to क्या हो गया, एक तो प्रेशर जो इसमें फ्लूइड में बह रहा है वो कौन सा है, पी। दूसरा प्रेशर ये हाइट यहाँ पर जो है इसको हम क्या बोल देंगे, pressure on the left limb. ये क्या हो गई, पी प्लस यहाँ पर अगर डेंसिटी रो वन है तो rho g H one and pressure in the right limb दूसरी साइड में क्या हो जाएगा, rho two g H two. For the balance condition ये दोनों लिक्विड में प्रेशर, दोनों लिम्स में प्रेशर क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। देयरफॉर हमने क्या किया, इन दोनों को इक्वेट कर दिया। तो P one plus rho one g H one is equal to rho two g H two. और प्रेशर हमसे कैसे कैसे कैलकुलेट कर लिया, determined by the pressure difference which is the rho two g H two minus rho one g H one. Now ये तो हो गया जब प्रेशर जो होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर से ज़्यादा होता है। Now for measuring vacuum pressure, vacuum pressure की कंडीशन मैंने आपको बताई है कि ये ऊपर जाने की बजाय क्या हो सकता है, उल्टा नीचे की तरफ शिफ्ट हो रहा है। मीन्स ये लिक्विड राइज होने की बजाय लिक्विड फॉल्स हो रहा है। तो यहाँ पर प्रेशर क्या है, इक्वल्स टू वैक्यूम प्रेशर। तो pressure in the left limb is equal to क्या हो जाएगा हमारे पास, P plus rho one g H one plus rho two g H two. क्योंकि राइट लिम्ब में प्रेशर हाइट कुछ भी राइज नहीं हुई तो इक्वल्स टू क्या हो गया, जीरो। तो फॉर the balance हमने इन दोनों को क्या किया, बैलेंस इक्वल किया, या फिर क्या हो गया हमारे पास, P is equal to minus of rho two g H two plus rho one g H one. Means क्या हो गया, जब भी वैक्यूम प्रेशर होता है तो वो क्या होता है, नेगेटिव प्रेशर होता है। हमेशा जब भी प्रेशर क्या होगा, पी नेगेटिव रहेगा, that means कि क्या हो जाएगा, वैक्यूम प्रेशर या निर्वात दाब। अब हम क्या करते हैं, इसकी एक सिंपल न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व कर लेते हैं। तो हमारे पास एक क्वेश्चन है, the right limb of a simple U tube manometer containing mercury. यहाँ पर लिक्विड कौन सा है? Mercury, open to the atmosphere. यहाँ पर ये क्या है? Open to the atmosphere. While the left limb is connected to the pipe in which a fluid of specific gravity, specific gravity आपको क्या दी हुई है? एस यहाँ पर दिया हुआ है आपको 0.9 and the centre of the pipe is 12 M M below. Pipe का सेंटर कहाँ पर है? 12 M M below the liquid rise. जो भी लिक्विड राइज हुआ उससे कितना नीचे? 12 M M below. The level of mercury in right limb, find the pressure of fluid in the pipe if the difference mercury level between two limbs is 20 centimetre. अब ये हाइट आपको कितनी दी हुई है? 20 सेंटीमीटर। तो फर्स्ट आपको स्पेसिफिक ग्रेविटी दी हुई है आपको यहाँ पर S is equal to 0.9। Specific gravity बराबर क्या होती है? Gravity, sorry density of the liquid, liquid divide by S is equal to rho one, density of the liquid divide by density of the standard fluid. Standard fluid यहाँ पर क्या है आपके पास? वाटर। तो रो स्टैंडर्ड आपके पास क्या हो गई है यहाँ पर? 1000। जल की, जल का घनत्व कितना होता है? 1000। तो यहाँ पर density of fluid rho one determine करनी है तो क्या करना पड़ेगा, इसको हम इससे मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पर rho one is equal to क्या हो गया, S one multiplied by thousand which is equal to nine hundred K G per metre cube. अब specific gravity of mercury, mercury आपको दी हुई है 13.6, इसलिए डेंसिटी ऑफ मर्करी आपकी क्या हो गई है, multiplied by thousand. Then difference of mercury level आपको दिया हुआ है 20 सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर को हम किस में कन्वर्ट कर देंगे, मीटर में। सबसे पहले न्यूमेरिकल में हमको ध्यान करना चाहिए कि सारी यूनिट्स जो है वो एक ही मेथड से हो, ठीक है, एक ही पद्धति की हो। तो हमने इसको क्या कर दिया, मीटर में कन्वर्ट कर दिया। अब height of the fluid from A to A, अब मतलब क्या हो गया, ये वाली हाइट हमको डिटरमाइन करनी है। दिस इज इक्वल टू, अगर हम इसको एच वन मानते हैं तो ये हो गई एच वन, हमको डिटरमाइन करनी है। तो H one is equal to क्या हो गई आपके पास, ट्वेंटी माइनस ये सेंटर से इसके डिस्टेंस कितना है twelve, which is equal to zero point eight metre. अब वही हमको फॉर्मूला अप्लाई करना है, Pressure on the right limb is equal to pressure on the left limb. Right limb में प्रेशर था P one plus rho one G H one और लेफ्ट लिम्ब में, लेफ्ट लिम्ब में प्रेशर था P one plus rho G H one और राइट लिम्ब में प्रेशर था rho G H two. By putting all the values हमारे पास प्रेशर डिफरेंस कितना आ गया। तो ये वाला जब क्वेश्चन है दिखने में डिफ-, डिफ़िकल्ट लगता है, बट जब आप इसको सॉल्व करते हो तो ये बहुत ही ईजी रह जाता है। तो इस तरह की और भी न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स हम नेक्स्ट लेक्चर में सॉल्व करेंगे और हम सॉल्व करेंगे, अ, डि-, अ, differential manometers and the single column manometers. ये हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। Thank you all.